रंग बिरंगे फूलों से महख उटा है बॉलिवुट के गरम धरम धरम धर्मेंद्र का फार्म हाउस। बोगनवेला, ओर्केट, गुलाब और चमेली के फूलों ने बढ़ा दी है धर्मेंद्र के बगीचे की खुपसूर्ती। दोनों बीवियों से अलग अब इसी फार्म हाउस में बीचता है धर्मेंद्र का सारा वक्त। गुजरे जमाने के अभिनेता धर्मेंद्र अब मुंबई की दम घोटने वाली भीडवार से दूर लोनावला स्थित अपने फार्म हाउस में रहते हैं। कहने को तो मुंबई में धर्मेंद्र के दो-दो घर हैं लेकिन उम्र के इस पढ़ाव में धर्मेंद्र को सुहाता है फार्म हाउस पर रहना। लंबे वक्त से धर्मेंद्र अपनी दोनों पत्नियों प्रकाश कौर और हेमा मालीनी से दूर फार्म हाउस पर रह रहे हैं। 86 साल के हो चुके धर्मेंद्र फार्म हाउस पर कितनी शानदार और सुकून भरी जिंदेगी जी रहे हैं। इसकी जलक वाक्सर सोशल मीडिया पर अपने वीडियो और तस्वीरे शेयर करकर देते रहते हैं। एक बार फिर धर्मेंद्र ने कुछ ऐसा ही किया है। धर्मेंद्र ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो दिखा रहे हैं कि बसंत के खुबसूरत मौसम में उनके हरे भरे फार्म हाउस में किस तरह से बहार आई है। रंग बिरंगे फूलों ने उनके बगीचे की खुबसूरती में चार चांद लगा दिये हैं। धर्मेंदर के इस खुबसूरत बगीचे के वीडियो को फैंस भी जम कर लाइक कर रहे हैं। साथ ही उनके जिंदगी जीने के अंदाज की भी दाद दे रहे हैं। बता दें कि फिल्मों में कम आक्टिव धर्मेंदर अब अपना ज्यादतर वक्त इसी फार्म हाउस में बिताते हैं। यहां रहकर धर्मेंदर पूरी तरह से किसान बन गए हैं। वो अलग-अलग किस्मों के फलों और सबजियों को उगा कर बेहद खुश रहते हैं। और जब उनकी मेहनत की फसल पक कर तयार हो जाती है तो वो खुशी से फूले नहीं समाते हैं। बीते दिनों ही धर्मेंदर ने अपने खेतों का एक वीडियो शेयर किया था तब उनके खेत में प्याज उगाई जा रही थी। तब मजदूरों से बात करते हुए धर्मेंदर ने बताया था कि वो प्याज के बाद खेतों में आलू भी लगवाने वाले हैं। वैसे धर्मेंदर अक्सर अपने फार्म हाउस और खेतों के वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर करते रहते हैं। बतादें कि धर्मेंदर का ये फार्म हाउस मुंबई से दूर लोनावला की हरी भरी वादियों में टाइगर पॉइंट के पास थित है। उनका विशाल फार्म हाउस लगभग सो एकड़ में फैला है जहां पर अलग अलग किसमों के फलों और सबजियों के और गयानिक खेती की जाती है। प्रकरती की गोद में फैला ये फार्म हाउस कितनी खुबसूरत लोकेशन पर है। इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि ये फार्म हाउस चारों तरफ से पहाडों से घिरा है। और इसके पास ही 100 फीट गहरी एक जील भी है। आसपास ही ज़रने भी हैं जो यहां के नजारे को और भी ज्यादा दिलकश बना देते हैं। धर्मेंदर ने अपने फार्म हाउस में रॉक गार्डन भी बनवाया हुआ है। उन्होंने अपने फार्म हाउस में कई गाय भैस और यहां तक की बत्तकें भी पाली हुई है। धर्मेंद्र को इनके साथ अक्सर वक्त गुजारते देखा जाता है। उनके फार्म हाउस पर वो तमाम आधुनिक सुख सुविधाई मौचूद हैं जो शेहरों में सेलिब्रीटीज के घरों में होती है। धर्मेंद्र अब लोनावला से मुंबई बेहत कम ही लोटते हैं। सिफ जरूरी ओकेजन्स या फिर शूटिंग के लिए ही धर्मेंद्र लोनावला से पाहर निकलते हैं। विरो रेपोर्ट E24 झाल